Federalism खतरे में है या फिर हमारे फेडरल स्ट्रक्चर का वायलेशन हो रहा है, ये सारी चीज़ें आजकल न्यूज़ में काफ़ी कॉमन है। चलिए जानते हैं कि Federalism है क्या और ये three tier system आखिर होती क्या है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में ज्ञान भरा पड़ा है। देखिए, वर्ल्ड में 195 कंट्रीज हैं, जिसमें से 193 कंट्रीज यूएन की तरफ से रिकॉग्नाइज हैं और इन 193 कंट्रीज में से 167 कंट्रीज डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलाती हैं। अब ये बहुत ऑब्वियस सी बात है कि जहाँ पे Democracy है वहाँ पे Constitution भी होगा और ये Constitution हर गवर्नमेंट को ये बताता है कि गवर्नमेंट को रन कैसे करना है। बहुत सारी जगह पे गवर्नेंस को टीयर्स में डिवाइड कर दिया जाता है, जैसे टीयर वन, टीयर टू, टीयर थ्री। हमारे यहाँ three tier system की गवर्नमेंट है। पहला टीयर सेंट्रल गवर्नमेंट, जो कि सेंट्रल लेवल पे चीज़ों को ऑपरेट करती है या फिर मैनेज करती है। दूसरा टीयर स्टेट गवर्नमेंट, जो कि स्टेट लेवल पे चीज़ों को मैनेज करती है। थर्ड टीयर लोकल बॉडीज, यानी कि ब्लॉक्स या फिर Panchayat. अब थर्ड टीयर यानी कि लोकल गवर्नमेंट, इनका ऐसा है कि Constitution में इसको एक इंडिपेंडेंट बॉडी का टैगलाइन दिया हुआ है और इनके इलेक्शंस भी इंडिपेंडेंटली ही होते हैं। लेकिन क्या सच में Panchayat और ब्लॉक्स आज के दिन इंडिपेंडेंट हैं? जी नहीं। तो ये ले दे करके ये कह सकते हैं कि इंडिया का गवर्नेंस कंप्लीटली डिपेंड करता है आपके टीयर वन की गवर्नमेंट कैसी है और टीयर टू की गवर्नमेंट कैसी है और इन दोनों के बीच का रिलेशन कैसा है। कहने का मतलब है कि सेंट्रल और स्टेट के बीच का रिलेशन कैसा है। जनरली डेमोक्रेटिक सेटअप में ऐसे दो टाइप के रिलेशन होते हैं जो कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में देखने को मिलते हैं, यूनिटरी और दूसरा फेडरल। तो कहने का मतलब है कि अगर सेंट्रल और स्टेट के बीच में यूनिटरी रिलेशन है तो सेंट्रल टॉप पे होती है। सेंट्रल किसी भी तरीके से स्टेट गवर्नमेंट के लिए हुए किसी भी डिसीजन को ओवरराइड कर सकती है, मतलब उसमें स्टेट गवर्नमेंट के डिसीजंस उतने मैटर नहीं करते हैं। सेंट्रल के पास मैक्सिमम पावर होता है और ऐसे एग्जाम्पल्स आपको मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज में देखने को मिलेंगे, जैसे कि स्विट्जरलैंड, ब्रिटेन, फ्रांस, इटली। इन कंट्रीज में यूनिटरी फॉर्म सेटअप होता है। दूसरा हमारा फेडरल सेटअप है, यानी कि फेडरल रिलेशंस है। तो कहने का मतलब है कि जैसे लिस्ट ए, अब इन लिस्ट ए में जितने भी एरियाज हैं जैसे कि डिफेंस, करेंसी, इन सारी चीज़ों पे सेंट्रल का ही हक है, इस पे स्टेट कुछ नहीं कर सकती। अभी दूसरा लिस्ट बी, जिसमें आपका लोकल गवर्नेंस आता है, एग्रीकल्चर आ जाती है, टैक्स कलेक्शन आ जाता है, जीएसटी आ जाती है, इन सारी चीज़ों पे स्टेट गवर्नमेंट का ही अपना एक मोनोपोली होता है, सेंट्रल इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। इन शॉर्ट फेडरल सेटअप में सेंट्रल और स्टेट के अलग-अलग पावर्स होते हैं, कोई भी एक दूसरे के डिसीजंस को ओवरराइड नहीं कर सकता। ये सेटअप आपको बेटर दिख जाएगा यूएसए में। यूएसए में सेंट्रल का पावर अलग होता है और स्टेट का पावर अलग होता है। कभी भी सेंट्रल स्टेट के पावर्स में इंटरफेयर नहीं करती, स्टेट के डिसीजन में इंटरफेयर नहीं करती।
तो हमारे यहाँ क्या है, क्या हम यूनिटरी फॉर्म को कंसिडर करते हैं या फिर हमारे यहाँ जो सेटअप है वो फेडरल फॉर्म का है? अगर देखा जाए तो इंडिया को यूनियन ऑफ स्टेट्स कहा गया है, लिखने वाले ने ऐसा कोई फेडरल टर्म वहां पे यूज नहीं किया है। हम फेडरल स्टेट को फॉलो नहीं करते हैं, हम फॉलो करते हैं Quasi federal स्टेट को। Quasi federal स्टेट होता क्या है? देखिए, यूनिटरी और फेडरल के अपने अपने प्रोज हैं और अपने अपने कॉन्स हैं। और इंडिया में हम इन दोनों को भी फॉलो नहीं करते हैं, उसके पीछे बड़े रीजंस हैं। सबसे पहले मैं आपको यह समझा देता हूं कि Quasi federal होता क्या है। Quasi federal का मतलब है कि जब जरूरत पड़ी हम यूनिटरी बन जाएंगे और जब हमको जरूरत पड़ी तो हम फेडरल बन जाएंगे। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। मान के चलिए हमारे ऊपर किसी कंट्री ने अटैक कर दिया, तो ऐसे टाइम पे पूरे के पूरे कंट्री में इमरजेंसी लग जाती है। जो अब ऐसे केस में अगर हम Federalism को फॉलो करेंगे तो स्टेट्स अपने हिसाब से फिर काम करना स्टार्ट कर देंगे, जिसमें एक बैलेंस जो है वो बिगड़ जाएगा देश का। तो इस केस में सेंट्रल टॉप पे आ जाती है, स्टेट्स के पावर चले जाते हैं, और तो ऐसे केस में एक वो यूनिटरी फॉर्म देखने को मिलता है। नहीं तो नॉर्मल केसेस में हमारे यहाँ फेडरल सेटअप को ही फॉलो किया जाता है। तो चलिए आपको ये बताते हैं कि सेंट्रल और स्टेट के बीच में Quasi federal रिलेशन रखने का लॉजिक क्या है, जबकि पूरी दुनिया में या तो यूनिटरी नहीं तो फेडरल स्ट्रक्चर फॉलो किया जा रहा है। हमारे यहाँ नॉर्थ का कल्चर और साउथ का कल्चर अलग है, हमारे यहाँ ईस्ट का कल्चर और वेस्ट का कल्चर अलग है। अगर इंडिया में पूरी तरीके से फेडरल स्ट्रक्चर को ही फॉलो किया गया होता तो ये पॉसिबिलिटी भी हो सकती थी कि एक स्टेट में जहाँ पे एक रिलीजन मेजॉरिटी में है, लेट्स से तमिलनाडु में हिंदू मेजॉरिटी में है, जम्मू एंड कश्मीर में मुस्लिम मेजॉरिटी में है, पॉसिबिलिटी ऐसी हो सकती थी कि वहाँ की गवर्नमेंट उस रिलीजन के हिसाब से वहाँ के नॉर्म्स डेवलप करने लग जाती। अब बात करते हैं यूनिटरी रिलेशंस के बारे में। अगर इंडिया में सेंट्रल और स्टेट के बीच में अगर कोई यूनिटरी रिलेशन होता था तो उसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज क्या हो सकता था? तो ऐसी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मैं उन स्टेट्स को ही फ़ायदा पहुंचाऊंगा जहां पे मेरी एक्स गवर्नमेंट है, जिन स्टेट्स में वाई गवर्नमेंट है वहां मेरा फोकस उतना नहीं जाएगा। तो ये एक बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज हो सकता था यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का। तो आखिर रीज़न क्या है? क्या ऐसा है कि यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जैसे कि ब्रिटेन में, जैसे कि फ्रांस में है, तो वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं है? क्या वहाँ पे ये चीज़ें नहीं आती हैं? क्या इश्यूज हैं? हमारे साथ सबसे बड़ा इशू ये रहा है कि हम एक नई कंट्री है, हम आज भी डेवलपमेंट के ऊपर रिलीजन लैंग्वेज को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखेंगे जैसे इटली, फ्रांस या फिर ब्रिटेन में, वहाँ पे ऐसा नहीं होता है। उन कंट्रीज़ में भी डाइवर्सिटी है, लेकिन वहाँ के लोग इन चीज़ों को एक पॉलिटिकल मुद्दा नहीं बनाते। हमारे यहाँ जो कि मिसिंग है, आज से सत्तर साल तक का जो हमारा हिस्ट्री रहा है, हमने रिलीजन के ऊपर झगड़े किए हैं, हमने लैंग्वेजेस के ऊपर झगड़े किए हैं, और हमने इन सब के नीचे डेवलपमेंट को कहीं ना कहीं फंसा के रखा है। तो यार इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको Federalism का मतलब समझ में आया होगा। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना, और अगर नहीं करने की इच्छा हो तो मिल जाएंगे किसी दिन स्क्रॉल करते करते।